Hello viewers, welcome to my channel Mathematics Salauddin and your teacher Salauddin. तो आइए स्टूडेंट, आज के इस वीडियो के ज़रिए हम बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर पॉलिनोमियल्स को यहाँ पर हम सॉल्व करते हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है और इस एक ही वीडियो के अंदर पूरे पॉलिनोमियल्स चैप्टर को यहाँ पर सॉल्व किया गया है। देखिए स्टूडेंट, इस चैप्टर के अंदर आपके एनुअल एग्जाम के अंदर छः मार्क्स के लिए पूछा जाएगा। एक आपको प्रोडक्ट्स ऑफ जीरो और सम ऑफ जीरोस अल्फा और बीटा की निकालना होता है और दूसरा क्या है, पॉलिनोमियल्स को डिवाइडेड करना होता है जो तीन मार्क्स के लिए पूछा जाएगा। और दो मार्क्स के लिए आपको प्रोडक्ट्स ऑफ ए जीरो और सम ऑफ जीरो यानी कि अल्फा और बीटा की वैल्यू लेकर आप, आपको वहां पर इक्वल आंसर निकालना होता है। और एक मार्क्स के लिए एक क्वेश्चन आपको पूछा जाएगा, वहां पर आपको रूट निकालना होगा। फॉर एग्जांपल जैसे एक्स स्क्वायर प्लस सेवन हो तो वहां पर आप स्क्वायर निकालकर रूट लगाएंगे, एक्स प्लस रूट सेवन और एक्स माइनस रूट सेवन, इस तरह के क्वेश्चन एक मार्क्स के लिए होता है। और दूसरा एक मार्क्स के लिए जिसके जो पॉलिनोमियल्स होता है, जो जिसकी पावर ज़्यादा होती है उसको लगाना है। तो हम इंट्रोडक्शन पार्ट के अंदर देखते हैं। तो <clears throat> जो भी स्टूडेंट अब तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए उन स्टूडेंट से मेरी रिक्वेस्ट है कि सबसे पहले आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारा हर एक वीडियो मिलते रहे। तो चलिए स्टूडेंट, इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। वीडियो के आखिरी तक जुड़े रहे ताकि आपको हर एक क्वेश्चन समझ में आए। तो चलिए स्टूडेंट, वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो देखिए स्टूडेंट, सबसे पहले यहाँ पर आपको एक क्वेश्चंस दिया जाता है। आप क्वेश्चंस के अंदर जनरल फॉर्म में क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल्स निकालना है, यानी कि a x square plus b x plus c यहाँ पर दिया गया है। तो आपको यहाँ पर एक आंसर फाइंड आउट करना है जिसकी डिग्री टू वन ज़ीरो इस तरह यहाँ पर आपको निकालना होगा। देखते हैं हम आगे क्वेश्चन में किस तरह निकाला जाता है। तो यहाँ पर देखिए सबसे दूसरा, if alpha and beta and zero polynomials of a a x square plus b x plus c, यानी कि यहाँ पर देखिए सबसे पहले आपको दो इक्वेशंस यहाँ पर फाइंड आउट करना है, यानी कि अल्फा और बीटा का sum of zero find out करना है और प्रोडक्ट ऑफ ए जीरो यानी alpha into beta is equal to c divide by a यहाँ पर आपको फाइंड आउट करके यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर इस तरह की आपको इक्वेशन निकालना है और उसके सम ऑफ जीरोस निकालना है और प्रोडक्ट्स ऑफ ए जीरो आपको निकालना है। जब sum of zeros and products of zeros को हम यहाँ पर लेते हैं तो यहाँ पर जनरल फॉर्म क्वाड्रेटिक इक्वेशन हमारी कुछ इस तरह बनती है। ये स्टूडेंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको यहाँ, यहाँ इसे आपको देखना है कि इसी तहत आपको यहाँ पर जनरल फॉर्म्स और प्रोडक्ट्स फॉर्म्स यानी sum of zeros products of zeros को यहाँ पर इसी के तहत आपको सॉल्व करना होगा। ये है थोड़ा इंट्रोडक्शन होगा। अब यहाँ पर देखिए स्टूडेंट्स, एक मार्क्स के लिए इस तरह के क्वेश्चंस आपको एग्जाम के अंदर मैक्सिमम टाइम पूछे जा चुके हैं। सबसे पहले इस क्वेश्चंस को अगर हम देखेंगे तो ये एग्जाम के लिए आपके लिए क्वेश्चंस सिक्स मार्क्स के लिए ये क्वेश्चन एग्जाम के लिए आपके लिए रहेगा। तो सबसे पहले एक मार्क्स के लिए आपको एक क्वेश्चन पूछा जाएगा। सबसे पहले आपको एक मार्क्स का एक क्वेश्चन रहेगा एग्जाम के अंदर और फिर उसके बाद में दो मार्क्स के लिए एक क्वेश्चन रहेगा और थ्री मार्क्स के लिए एक क्वेश्चन पॉलिनोमियल्स के अंदर आपके एनुअल एग्जाम के अंदर निकाला जाएगा। अब एक मार्क्स के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर देखिए सबसे पहले स्टूडेंट्स यहाँ पर देखिए इस तरह का क्वेश्चन आपको एक मार्क्स के लिए मैक्सिमम टाइम एग्जाम के अंदर पूछा जा चुका है। Write the degree of the polynomials, यहाँ पर p into x is equal to x cube plus two x square minus five x minus six दिया गया। तो या आपका यहाँ पर आंसर सिंपल सा क्या हो, लिखना होगा, जो यहाँ पर पॉलिनोमियल्स है जो डिग्री में सबसे हाईएस्ट नंबर कौन सा है आपको वो देखना है। अगर यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर जीरो है, यहाँ वन है, यहाँ टू है, यहाँ थ्री है, तो इसका आंसर क्या होगा, थ्री होगा। अगर कोई पॉलिनोमियल्स कुछ इस तरह होगा तो यहाँ पर एक्स फोर होगा, तो यहाँ पर टू एक्स स्क्वायर तो होगा, तो यहाँ पर इसका आंसर फोर आएगा। यानी कि जो पॉलिनोमियल्स होगा जिसका डिग्री ज़्यादा होगा वो आपको आंसर यहाँ पर लगाना होगा। तो यहाँ पर सेकंड भी देखिए, write the degree of the polynomials p into x is equal to two x square minus x cube plus five, तो इसका आंसर क्या होगा, थ्री होगा। तो यहाँ पर देखिए स्टूडेंट एक मार्क्स के लिए इस तरह का एक क्वेश्चन आपको एग्जाम के अंदर मैक्सिमम टर्म पूछा जा चुका है। अब यहाँ पर देखिए और एक क्वेश्चन देखिए, find the zeros of polynomials p into x is equal to x square minus three. अब यहाँ पर इसका आंसर किस तरह लिखेंगे, अगर स्क्वायर होगा तो सबको मालूम है, अगर स्क्वायर को हम हटा देंगे तो रूट आएगा, तो प्लस प्लस और माइनस रूट थ्री होगा। अब यहाँ पर कोई भी अदर, कोई भी डिजिट दिया होगा, अगर यहाँ पर हमारे पास सेवन है और फाइव है, इलेवन है, तो स्क्वायर को हम यहाँ पर हटा लेकर यहाँ पर हम क्या करेंगे, रूट लगा लेंगे। अगर हमारे पास पॉलिनोमियल्स में दिया होगा तो हाईएस्ट डिग्री कौन सा है उसे हम लगा लेंगे। अब इसका आंसर किस तरह रखेंगे, एक्स यहाँ पर एक बार प्लस, यहाँ पर हम थ्री और root three x minus root three, यहाँ पर हमें इसका आंसर इस तरह लगाएंगे। स्टार्ट करते हैं। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन को किस तरह यहाँ पर हमें हल करना है। जैसा कि यहाँ पर देखेंगे तो जून 2022 के अंदर इस तरह के क्वेश्चंस पूछा गया है। तो यहाँ पर दो मार्क्स के लिए इस तरह का क्वेश्चंस आपके एग्जाम के लिए रहा रहेगा। Find the zeros of a quadratic polynomials x square plus seven x plus ten and verify the relationship between the zeros and the coefficient. अगर इसे क्वेश्चंस को अगर हम ट्रांसलेट करेंगे तो यहाँ पर उर्दू के अंदर देखेंगे तो इसका यहाँ पर क्वेश्चंस क्या होगा, दो दर्जी यानी कि दो दर्जी की कसीर रुकनी को मालूम कीजिए, x square plus seven x plus ten के सीफर मालूम कीजिए और सीफर और ज़रब के दरमियान के ताल्लुक की तस्दीक कीजिए। तो यहाँ पर देखिए find the zeros of a quadratic polynomials x square plus seven x plus ten है, तो आपको यहाँ पर रिलेशनशिप रिलेशनशिप आपको मालूम करना है जीरो जीरोस और प्रोडक्ट्स के अंदर, यानी कि कोएफिशिएंट के अंदर आपको यहाँ पर रिलेशनशिप मालूम करना है। तो चलिए यहाँ पर हम इसे सॉल्व करते हैं।
X square plus seven x plus ten is equal to zero, a x square plus b x plus c is equal to zero. अगर यहाँ पर एक्स कोई डिजिट नहीं दिया होगा तो यहाँ पर वैल्यू आपकी वन होगी, b is equal to seven, c is equal to ten होगा। अब यहाँ पर क्या करना है, सबसे पहले आपको ए और सी को आपको क्या करना है, मल्टीप्लिकेशन करना है, और ऐसा डिजिट आपको यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन के लिए लेना है जो आपको इक्वल टू में सेवन ही आपको निकालना है। तो यहाँ पर देखिए स्टूडेंट, ए और सी को मल्टीप्लिकेशन करेंगे, ए की वैल्यू वन है और सी की वैल्यू टेन है, ये टेन होगा। तो यहाँ पर हम इसे क्या करेंगे, फाइव टू ज़ा टेन लेंगे। अगर फाइव फाइव और फाइव को भी फाइव यहाँ भी प्लस यहाँ प्लस रखेंगे तो इज इक्वल टू में क्या आ जाएगा हमारे पास, प्लस सेवन आ जाएगा। तो इस तरह यहाँ पर आपको निकालना है। तो चलिए इसे लेकर हम यहाँ पर सॉल्व करना है। X square plus seven x plus ten is equal to zero, x square plus five x plus two x plus ten is equal to zero. X square में तो एक्स यहाँ पर ब्रैकेट डाल के एक्स डालेंगे, x into x, x square होगा, ये प्लस का प्लस, ये यहाँ पर फाइव रखेंगे, x into five is equal to five x होगा, प्लस टू का ये टू, यहाँ पर एक्स इधर डाल देंगे, two into x is equal to two x होगा, ये प्लस ये प्लस ये प्लस होगा, टू फाइव ज़ा टेन होगा। यहाँ पर आपको दोनों ब्रैकेट में इक्वल ही लाना है। अब चलिए स्टूडेंट यहाँ पर देखते हैं, एक्स प्लस फाइव और एक्स प्लस टू, यहाँ पर एक्स प्लस फाइव को ले लिया और एक्स प्लस टू को ले लिया। अगर यहाँ प्लस में है तो आपकी वैल्यू यहाँ पर आपको साइन में रखना है, अगर यहाँ पर माइनस में आता है तो आप प्लस में रखेंगे। X is equal to minus five, x is equal to minus two. अब यहाँ पर अल्फा और बीटा की वैल्यू यहाँ पर निकालना है, यानी कि आपको यहाँ पर रिलेशनशिप यहाँ पर निकालने के लिए कहा गया है जीरो और कोएफिशिएंट का, यानी कि आपको सम में और मल्टीप्लिकेशन यानी प्रोडक्ट्स में आपको यहाँ पर निकालना है। तो यहाँ पर क्या करेंगे, अल्फा की वैल्यू माइनस फाइव रख देंगे और बीटा की वैल्यू माइनस टू यहाँ पर हम रख देंगे। अब क्या करना है आपको, सबसे पहले सम ऑफ जीरोस लेंगे। यहाँ पर आपको इक्वल ही आना है डिजिट। अगर यहाँ पर आपको सम ऑफ जीरो को वैल्यू को फाइंड आउट करते हैं तो दोनों इज इक्वल टू में अगर सेम वैल्यू सेम डिजिट अगर नहीं आ रहा है तो आपका आंसर रॉन्ग है। तो यहाँ पर देखिए इसे वैल्यू को कैसा सेम इक्वल लाना है, सम ऑफ जीरोस। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले हम एडिशन में रखेंगे alpha plus beta is equal to Minus b divide by a. आपको ये फार्मूला याद रखना होगा, जैसा कि मैंने शुरुआत की वीडियो के अंदर आपको बताया। अब यहाँ पर देखिए अल्फ़ा की, अल्फ़ा की, अल्फ़ा के डिजिट क्या है हमारे पास, माइनस फाइव है, प्लस का प्लस, बीटा का डिजिट क्या है हमारे पास, माइनस टू है, इज इक्वल टू। अब यहाँ पर देखिए बी क्या है हमारे पास, सेवन है, और ए कितना है हमारे पास, वन है। अब यहाँ पर देखिए इज इक्वल टू, यहाँ पर माइनस है, ये माइनस हम लगाएंगे, minus five plus minus minus two is equal to minus seven है। अब minus five minus two is equal to minus seven होगा, इज इक्वल टू ये माइनस सेवन का माइनस वन, यानी कि दोनों इक्वल आ रहे हैं। यहाँ पर आपको कंपल्सरी यहाँ पर इक्वल ही लाना है, अगर इक्वल नहीं लाते तो आपका आंसर रॉन्ग होगा। अब यहाँ पर देखेंगे प्रोडक्ट ऑफ ए जीरो को देखेंगे। अब यहाँ पर सम ऑफ जीरो को फाइंड आउट किया, अब यहाँ पर प्रोडक्ट ऑफ ए जीरो को हम देखेंगे, product of zeros, product of a zeros. अब यहाँ पर एडिशन में था, अब यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन में रखेंगे alpha into beta is equal to C divide by a. Alpha कितना है आपके पास, माइनस फाइव इंटू बीटा की डिजिट कितना है, minus two is equal to C की वैल्यू कितना है आपके पास, टेन है, ए कितना है आपके पास, वन है, तो माइनस माइनस प्लस होगा तो टेन होगा, इज इक्वल टू टेन होगा, यानी कि ten is equal to ten, ये आपका यहाँ पर आंसर आपका आ गया। तो इस तरह यहाँ पर आपको आंसर निकालना होगा। स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन। अगर क्वेश्चन नंबर वन को देखेंगे तो ये अप्रैल 2020 के अंदर को इस तरह का क्वेश्चन पूछा गया है। देखिए स्टूडेंट, जिस तरह यहाँ पर मैं क्वेश्चन बता रहा हूँ, आपको दो मार्क्स के लिए इस तरह का एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट पूछा जाता है और तीन मार्क्स के लिए एक अलग क्वेश्चन पूछा जाएगा। तीन मार्क्स का क्वेश्चन में किस तरह के टाइप का होता है मैं दिखाऊंगा। तो सबसे पहले यहाँ पर देखिए टू मार्क्स के लिए यहाँ पर दो तरफ दो टाइप के क्वेश्चंस होते हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पर x square minus two x minus eight को यहाँ पर दो रिलेशंस में यहाँ पर फाइंड आउट करने के लिए कहा गया है। एक आपको प्रोडक्ट ऑफ ए जीरो निकालना है और एक क्या है सम ऑफ जीरो आपको यहाँ पर निकालना है। और दूसरा क्वेश्चन यहाँ पर आपको ए और बी की वैल्यू दी जाती है और आपको वहाँ पर सिर्फ सम ऑफ रिलेशंस निकालना है और प्रोडक्ट्स ऑफ ए रिलेशंस यहाँ पर निकालना है। तो यहाँ पर आपको दो, यहाँ पर सबसे पहले find the zeros of quadratic polynomial x square minus two x minus eight and verify the relationship between the zeros and is the coefficient. तो यहाँ पर आपको क्या करना है, द जीरोस की वैल्यूज निकालना है और सम ऑफ द जीरोस कितना होता है यहाँ पर आपको देखना है। तो चलिए स्टूडेंट यहाँ पर हम प्रॉब्लम को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर प्रॉब्लम किस तरह यहाँ पर इसे सॉल्व करना है। सबसे पहले देखिए यहाँ पर x square minus two x माइनस एट। तो इसे क्या करेंगे हम, सबसे पहले यहाँ पर हम इक्वेशन में से रख लेंगे a x square plus b x plus c is equal to zero होगा। अब यहाँ देखिए स्टूडेंट्स, अगर एक्स है तो वैल्यू वन होगी, a is equal to one होगा और b is equal to यहाँ पर क्या होगा, b is equal to हमारे पास माइनस टू होगा और c is equal to minus eight होगा। तो चलिए स्टूडेंट्स यहाँ पर हम स्टार्ट करते हैं। दो मार्क्स के लिए इस तरह के क्वेश्चंस आपको फिक्स पूछा जाएगा। ये इस तरह के क्वेश्चन को अगर देखेंगे तो इसी कॉन्सेप्ट के अंदर और एक क्वेश्चन हमको यहाँ पर समझ में आएगा। इसी के अंदर क्वेश्चंस को यहाँ पर डिवाइड करके दो तरह के क्वेश्चंस निकाल कर कोई एक क्वेश्चन यहाँ पर पूछा जाता है। आइए देखते हैं हमको यहाँ पर किस तरह सॉल्व करना है। सबसे पहले देखिए यहाँ पर इक्वेशन दिया गया है x square minus two x minus eight. अब यहाँ पर देखिए ए और सी को हमें क्या करना है, मल्टीप्लिकेशन करना है सबसे पहले। और मल्टीप्लिकेशन करने के लिए हमें ऐसा डिजिट लेना है जो हमको यहाँ पर हासिल क्या होना है, माइनस टू ही हमको यहाँ पर निकलना है। अब यहाँ पर देखिए एच सी एफ से हम निकाल सकते हैं। अब ए इंटू सी अगर हम देखेंगे तो ए हमारा वन है और यहाँ पर हमें देखेंगे तो माइनस एट है, वन इंटू एट माइनस ये पर माइनस एट होगा। तो यहाँ पर देखिए स्टूडेंट्स आपको एक टेबल यहाँ पर लेना है। अब बहुत से स्टूडेंट्स यहाँ पर देख रहे होंगे टू फोर ज़ा एट भी होगा। टू फोर ज़ा एट को अगर हम यहाँ पर रख लेंगे तो माइनस टू हमारा आंसर मिल जाएगा। तो यहाँ पर हम माइनस टू हमें यहाँ पर इस तरह लेना है। देखिए फोर टू ज़ा एट हम यहाँ पर रखेंगे। अब फोर में अगर हम टू को निकालते हैं तो यहाँ हमारे पास क्या आता है, सिर्फ टू आता है, लेकिन हमको यहाँ पर क्या लाना है, माइनस टू लाना है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, यहाँ पर माइनस रख देंगे, यहाँ पर हम फोर रख देंगे, तो ये क्या हो जाएगा, माइनस टू होगा। तो यहाँ पर इसी का बी, यहाँ पर जो, जो सेंटर में वाला जो डिजिट होता है वही आपको निकालना है। बहुत से स्टूडेंट क्या करते हैं, टू फोर ज़ा एट भी निकाल के यहाँ पर करेंगे तो यहाँ पर इक्वल्स हमारे सम ऑफ जीरो इक्वल नहीं होंगे और प्रोडक्ट्स ऑफ जीरो भी हमारे इक्वल नहीं होंगे। अब आइए students, x square minus four x इसे ले रहे हैं plus two x minus eight is equal to zero. अब यहाँ पर क्या करेंगे हम, एक्स स्क्वायर है तो एक्स को यहाँ रखेंगे, अब ये एक्स को ब्रैकेट में लेंगे, x into x x square plus और माइनस, इसका इसका कनेक्शन यहाँ पर रहता है, ये प्लस और माइनस ये माइनस होगा तो यहाँ पर फोर होगा, x into four is equal to four x होगा। अब यहाँ पर प्लस का प्लस लाएंगे, अब ब्रैकेट में एक्स माइनस फोर है तो आपको ये यहाँ पर ब्रैकेट में भी एक्स माइनस फोर ही लाना है, तो ये प्लस टू का टू रखेंगे। अब यहाँ पर से क्या करेंगे, टू इधर लगाएंगे हम, एक्स इधर देंगे, two into x is equal to two x हो जाएगा। अब प्लस और माइनस क्या होगा, माइनस होगा, टू को हम एट से कट करेंगे, टू फोर ज़ा एट यहाँ पर आपका आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पर इसे, इसे कर लेंगे इज इक्वल टू ज़ीरो। तो यहाँ पर एक्स माइनस फोर आ गया और एक्स प्लस टू यहाँ पर आपके पास आंसर आ जाएगा। अब यहाँ पर देखिए स्टूडेंट्स, अब x माइनस फोर है और x माइनस टू है, जो माइनस में होगा वो प्लस में होगा, जो प्लस में होगा वो माइनस में होगा। अब x is equal to four होगा, ये प्लस में है तो यहाँ पर माइनस में होगा, एक्स माइनस टू होगा। अब आइए यहाँ पर क्या करना है, इसे हम सबसे पहले वेरीफाई कर लें, जैसा कि क्वेश्चन के अंदर x square minus two x minus eight को वेरीफाई करने के लिए कहा गया था। अब आइए इनके अंदर रिलेशनशिप देखना है कि यानी कि अगर हम इसे क्वेश्चंस को उर्दू में अगर हम ट्रांसलेट करेंगे तो कसीर रुकनी x square x square minus two x minus eight की सिफर मालूम कीजिए और सिफर और ज़रब के दरमियान का ताल्लुक आपको मालूम करना है। अब यहाँ पर देखिए सबसे पहले सिफर का यानी कि ज़ीरो का रिलेशंस और प्रोडक्ट का रिलेशंस आपको मालूम करना है। तो सबसे पहले let is equal to four हो गया और एक्स माइनस टू यानी कि अल्फ़ा और बीटा की वैल्यू हमें फाइंड आउट कर लिया। यहाँ पर अल्फ़ा क्या होगा हमारे पास, फोर होगा और बीटा क्या होगा हमारे पास, माइनस टू होगा। तो अब आइए यहाँ स्टूडेंट्स, सबसे पहले हम यहाँ सम ऑफ ज़ीरो देखेंगे। सम ऑफ ज़ीरोस यहाँ पर क्या होगा हमारे पास, is equal to alpha plus beta, alpha plus beta यहाँ पर हमारे पास आ जाएगा। अब यहाँ पर क्या करेंगे हम, minus b divide by a होगा। अब यहाँ पर क्या करना है, अल्फा कितना है आपके पास, फोर है, प्लस का प्लस, बीटा कितना है आपके पास, बीटा आपको यहाँ पर माइनस टू दिया गया है। अब यहाँ पर देखिए बी और ए की वैल्यू आपको यहाँ पर दिया गया है। बी कितना है आपके पास, माइनस टू, और ए कितना है आपके पास, वन यहाँ पर आपको दिया है। यहाँ पर दोनों आपको इक्वल लाना है। अगर आपके दोनों इक्वल नहीं आ रहे तो जैसा कि सम ऑफ ज़ीरो यहाँ पर दिया गया है, अगर दोनों आपके इक्वल नहीं आ रहे तो आपका आंसर रॉन्ग ही हो, रॉन्ग होगा। प्लस प्लस होगा तो यहाँ पर सबसे पहले देखिए ये माइनस का माइनस होगा और यहाँ पर हमको माइनस टू दिया गया है, माइनस टू। अब फोर प्लस माइनस यहाँ पर क्या होगा, माइनस होगा, टू का two is equal to minus minus plus होगा तो टू होगा, डिवाइड बाय वन होगा। अब टू डिवाइड बाय वन होता है, यहाँ आंसर क्या होगा, टू होगा। Four minus two is equal to क्या होगा, टू होगा, इज इक्वल टू टू, यानी कि दोनों हमारे इक्वल आ गए। अगर यहाँ हमारे पास इक्वल नहीं आ रहे तो आपका आंसर कहीं ना कहीं रॉन्ग है। तो आपको सबसे पहले सम ऑफ जीरोस के अंदर ये वेरीफाई करना है कि आपका आंसर इक्वल आना चाहिए। जब हम प्रोडक्ट ऑफ जीरो को भी फाइंड आउट करते हैं तो प्रोडक्ट ऑफ जीरो भी आपका इक्वल आना चाहिए। तो चलिए अब यहाँ पर हम देखते हैं सेकंड पॉइंट, यहाँ फर्स्ट पॉइंट होगा। अब हम यहाँ पर देखते हैं product of zeros, product of zeros. अब यहाँ पर देखिए alpha into beta, alpha into beta is equal to c divide by c divide by a. अब यहाँ पर देखिए अल्फा कितना है आपके पास, अल्फा यहाँ पर हम निकालेंगे, अल्फा आपके पास फोर है बीटा कितना है आपके पास है, माइनस टू है। अब सी की वैल्यू को देखिए यहाँ पर माइनस एट है, ए की वैल्यू कितनी है, एक है। अब फोर टू ज़ा एट, माइनस एट होगा। अब यहाँ पर इज इक्वल टू क्या होगा, माइनस एट ही होगा। तो आंसर क्या आएगा, minus eight is equal to minus eight आपका आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पर दोनों आपके इक्वल आ गए। तो स्टूडेंट्स यहाँ पर आपको सम ऑफ जीरो इक्वल लाना है और product of a product of a zero आपको यहाँ पर इक्वल लाना है। अगर आपका इक्वल नहीं आ रहा तो आंसर आपका टोटली रॉन्ग है। तो यहाँ पर इस चीज़ का आपको खास करके ख्याल रखना होगा। तो चलिए स्टूडेंट, अब यहाँ पर हम क्वेश्चन नंबर थ्री को देखते हैं। जैसा कि पिछले क्वेश्चन के अंदर हम यहाँ पर एक वैल्यू को हम फाइंड आउट कर, वैल्यू दी गई थी x square plus seven x plus ten दिया गया था। तो वहाँ पर हम लोग अल्फ़ा और बीटा को वहाँ पर फाइंड आउट करके सम ऑफ ज़ीरो और प्रोडक्ट ऑफ ज़ीरो को फाइंड आउट कर रहे थे। तो यहाँ पर क्वेश्चंस के अंदर ऑलरेडी आपको सम ऑफ ज़ीरो दिया गया है और प्रोडक्ट ऑफ ए ज़ीरो आपको दिया गया है। तो यहाँ पर आपको इक्वेशन नहीं दी गई है। तो यहाँ पर देखिए स्टूडेंट्स, इस टाइप के क्वेश्चंस को अगर हम देखेंगे तो इस टाइप के क्वेश्चंस आपको एग्जाम के अंदर दो मार्क्स के लिए पूछा जाता है। अगर इस तरह का क्वेश्चन आपको दो मार्क्स को नहीं पूछा जाएगा तो इस तरह का क्वेश्चन आपको दो मार्क्स के लिए पूछा जाता है। बहरहाल ये दो में से कोई एक क्वेश्चन आपको एग्जाम के अंदर पूछा जाता है। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले आपको प्रोडक्ट ऑफ ए ज़ीरो भी दिया गया है, यहाँ पर आपको सम ऑफ ज़ीरो ही नंबर्स दिया गया है और प्रोडक्ट ऑफ ए ज़ीरो, यानी कि अल्फा आपका क्या है वन डिवाइड बाय फोर है और बीटा क्या है आपके पास माइनस वन है। तो यहाँ एक ही क्वेश्चन के अंदर यहाँ पर मैं आपको तीन टाइप के क्वेश्चंस यहाँ पर निकाला हूँ। इस तरह के यहाँ पर एक ही क्वेश्चन के अंदर हम यहाँ पर तीन क्वेश्चन को यहाँ पर सॉल्व करेंगे। देखिए स्टूडेंट, सबसे पहले यहाँ पर देखिए, सबसे पहले क्वेश्चन नंबर वन को हम सॉल्व करते हैं। Let the quadratic polynomial polynomial be ax square plus bx plus c and its zero alpha and beta, यानी कि अल्फा और बीटा की वैल्यू आपको इक्वल निकालना है और इक्वेशन आपको इस तरह बनाना है, यानी कि यहाँ पर आपकी डिग्री टू और वन ज़ीरो इस तरह के फॉर्म में आपको आंसर निकालना है। जैसा कि लास्ट क्वेश्चन के अंदर आपको इस तरह के फॉर्म में दिया था, डिग्री टू वन और ज़ीरो दिया था, जैसा कि x square plus seven x plus two is equal to zero बोल के दिया था, उसी तरह यहाँ पर आपको निकालना है। तो आइए स्टूडेंट्स यहाँ पर देखते हैं। सबसे पहले ये क्या है हमारे पास, प्रोडक्ट ऑफ ए ज़ीरो है, यहाँ पर सम ऑफ ज़ीरो आपको दिया गया है। अब यहाँ पर देखेंगे एक क्या है आपके पास है, सम में रहेंगे अल्फा बीटा, अल्फ़ा प्लस बीटा, ये क्या है, वन डिवाइड बाय फोर है। और अल्फ़ा इंटू बीटा क्या है आपके पास, माइनस वन है। अब दोनों के फॉर्म में मिलाकर हमारा क्या बनती है इक्वेशन, इस तरह बनती है जैसा कि हमने इंट्रोडक्शन पार्ट में देखा, सम ऑफ ज़ीरो और प्रोडक्ट ऑफ ज़ीरो अगर होता तो हमारे पास क्या होगा यहाँ पर अल्फ़ा प्लस बीटा। तो यहाँ पर क्या होगा हमारे पास x square minus into alpha plus beta x plus alpha into beta. यहाँ पर दोनों दिए गए हैं तो दोनों फॉर्म में इस तरह हम जनरल फॉर्म में बनाएंगे इक्वेशन को। General form of quadratic equation, equation तो किस तरह बनती है, x square minus alpha plus beta. ये आपको याद करना होगा स्टूडेंट, अगर इस तरह से हम याद रखेंगे तो हमको सॉल्व करने में आसान होगा। Alpha plus beta is equal to zero, x square. यहाँ क्या है, सम ऑफ प्रोडक्ट क्या है हमारे पास, वन डिवाइडेड बाय फोर है, वन डिवाइडेड बाय फोर, ये एक्स का एक्स होगा, प्लस का प्लस रखेंगे। प्रोडक्ट ऑफ ज़ीरो क्या है हमारे पास, माइनस वन है, इज इक्वल टू ज़ीरो। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, four into x square is equal to क्या होगा, फोर एक्स स्क्वायर होगा। इसे और इसे हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं, मल्टीप्लिकेशन कर रहे हैं, ये माइनस का माइनस रखे, one into x is equal to x होगा और प्लस माइनस क्या होगा, माइनस होगा, one is equal to zero. यानी कि आपका आंसर क्या आ रहा है, four x square minus x minus one आ रहा है। तो चलिए स्टूडेंट्स अब क्वेश्चन नंबर टू को देखते हैं। यहाँ पर इसे भी बिल्कुल इसी तरह रखना है, लेट द क्वाड्रेटिक इक्वेशन, इस तरह हम यहाँ पर रखेंगे। अब यहाँ पर देखिए alpha plus beta is equal to क्या हमारे पास, minus one divide by four है। अल्फा इंटू बीटा क्या है हमारे पास, वन डिवाइड बाय फोर है। अब इसे जनरल फॉर्म में रखेंगे, जनरल फॉर्म में रखेंगे x square minus x square minus into alpha plus beta x plus alpha into beta is equal to zero, x square minus यहाँ प्रोडक्ट सम ऑफ ज़ीरो क्या है हमारे पास, minus one divide by four, ये एक्स का x plus alpha into beta क्या है हमारे पास? वन डिवाइड बाय फोर, ये हमारे पास वन डिवाइड बाय फोर यहाँ पर आपको दिया गया है। अब यहाँ पर देखिए बिल्कुल इसी तरह यहाँ पर भी करना है। अब एक्स स्क्वायर यहाँ पर हमारे पास है तो इसे क्या करेंगे हम, x square minus minus plus होगा, one divide by four x plus one divide by four होगा। अभी फोर इंटू एक्स स्क्वायर करेंगे तो यहाँ पर four x square plus one into x क्या होगा हमारे पास, एक्स होगा। फोर इंटू एक्स हमारे पास क्या होगा यहाँ पर, फोर एक्स स्क्वायर होगा। अब यहाँ पर देखिए एक सेकेंड, अब यहाँ पर इसे हम लोग क्या करेंगे, एक्स स्क्वायर ये माइनस माइनस प्लस होगा हमारे पास, वन डिवाइड फोर होगा। अब ये one divide four is equal to zero, x square plus one divide by four x plus one divide by four zero होगा। अब ये फोर क्या होगा, एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लिकेशन करेंगे, ये फोर को जीरो से मल्टीप्लिकेशन कर देंगे तो हमारा आंसर जीरो आएगा। Four into x is equal to four x square plus one into x क्या होगा, एक्स होगा plus one is equal to zero. Four इसके साथ जीरो साथ मल्टीप्लिकेशन होगा तो जीरो ही आएगा। अब आइए क्वेश्चन नंबर थ्री को हम यहाँ पर देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री भी बिल्कुल जिस तरह हम यहाँ पर करें बिल्कुल उसी तरह यहाँ पर भी करना है। अब यहाँ पर देखिए alpha plus beta is equal to four, alpha into beta is equal to one, इसे जनरल फॉर्म में रखेंगे, x square minus alpha plus beta x plus alpha into beta is equal to zero, x square, x square है। अब यहाँ पर देखिए अल्फा प्लस बीटा क्या है हमारे पास, फोर है, ये माइनस का माइनस, ये फोर का फोर, एक्स का एक्स रखेंगे, अल्फा इंटू बीटा क्या है हमारे पास, one is equal to zero, x square four into x is equal to four x plus one is equal to zero. ये आपका आंसर है। यहाँ पर एक ही क्वेश्चन के अंदर तीन तरह के क्वेश्चंस को देख रहे थे, बिल्कुल सेम टाइप के क्वेश्चंस हैं। इस तरह के क्वेश्चंस यहाँ पर आपको दो मार्क्स के लिए एग्जाम के अंदर पूछा जा सकता है। अगर इस तरह का क्वेश्चन आपको नहीं पूछा जाएगा तो यहाँ पर दो मार्क्स के लिए इस तरह का क्वेश्चन आपको पूछा जाएगा, यानी कि इन दोनों क्वेश्चंस में से एक क्वेश्चन आपको एग्जाम के अंदर पूछा जाएगा। तो चलिए स्टूडेंट, अब यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फोर को हम देखते हैं। Find the content and remainder when polynomials is equal to two x square plus three x plus one is divided divided x plus two. तो यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको x plus two, two x square plus three x plus one को क्या करना है, इससे डिवाइडेड करना है। यानी कि क्वेश्चंस को अगर हम उर्दू में ट्रांसलेट करते हैं तो खारिज किस्मत और बाकी मालूम कीजिए, खारिज किस्मत और बाकी मालूम कीजिए, जबकि two x square plus three x plus one क्या है हमारे पास, एक इसे two x square plus three x plus one को से क्या करना है, तकसीम करना है एक्स प्लस टू के साथ। आइए बिल्कुल आसान सा आसान सा क्वेश्चन है और इस तरह के क्वेश्चंस तीन मार्क्स के लिए, थ्री मार्क्स के लिए आपको एग्जाम के अंदर हंड्रेड परसेंट पूछा जाता है, तीन मार्क्स के लिए। अब आइए सबसे पहले यहाँ पर इक्वेशन को देखते हैं और यहाँ पर देखिए काउंटेंट क्या दिया गया हमारे पास, एक्स प्लस टू और पॉलिनोमियल्स क्या दिया गया हमारे पास, two x square plus three x plus one. तो चलिए स्टूडेंट अब यहाँ पर इसे हम सॉल्व करते हैं। देखिए इसे इस तरह यहाँ पर जैसा कि हम डिविजन्स प्रॉब्लम करते, डिवीजन प्रॉब्लम किस तरह करते हैं, बिल्कुल उसी तरह यहाँ पर करना है। अब यहाँ पर देखिए सबसे पहले हम यहाँ पॉलिनोमियल्स डालेंगे, two x square plus three x plus one, तो इसे हम यहाँ पर रख देंगे एक्स प्लस टू। अब यहाँ पर देखिए सबसे पहले इसका बहुत इंपॉर्टेंट रूल होता है, सबसे पहले इसे देखना है और इसका और इसका सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट रूल होता है इस प्रॉब्लम के अंदर। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जनरली मैं सॉल्व करके दिखाता हूँ किस तरह करना है। आपको इसका आंसर निकालने के लिए मैं यहाँ पर दिखा रहा हूँ, आपको ये एग्जाम के अंदर लिखना नहीं है, सिर्फ समझने के लिए मैं यहाँ पर आपको बता रहा हूँ। सबसे पहले हम इसको लेना है two x square divided by x. अभी टू का टू रखेंगे, एक्स स्क्वायर में है तो दो बार रख देंगे इसे, अगर थ्री होगा तो तीन बार रख देंगे, अगर फोर होगा तो फोर बार रख देंगे। ये एक्स का एक्स हो गया। अब ये एक्स ये एक्स कैंसिल होगा तो बचा क्या हमारे पास, टू एक्स बचा। अब ये टू एक्स को हम यहाँ क्या करेंगे, यहाँ पर रख देंगे। अब ये टू एक्स है, अब इसे इसके साथ इसे मल्टीप्लिकेशन कर देंगे, x plus two, two x into x is equal to two x square. ये प्लस का प्लस होगा, two into two four, x का x, two x square plus four x, यानी कि जिसकी डिग्री सेम है उसी के साथ हम यहाँ पर जोड़ देंगे, two x square plus four x. अब यहाँ पर रखेंगे, अगर यहाँ कुछ भी नहीं है तो यहाँ प्लस होगा तो प्लस होगा तो यहाँ पर क्या होगा, माइनस होगा, यहाँ प्लस है तो यहाँ पर क्या होगा, माइनस होगा। अब ये प्लस माइनस दोनों क्या हो गए, कैंसिल हो गए। अभी यहाँ पर हमारे पास क्या है, प्लस थ्री और माइनस फोर है, plus three minus four is equal to क्या होगा हमारे पास, माइनस वन होगा। तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, माइनस एक्स रख देंगे। अब यहाँ पर कोई भी डिजिट नहीं है, इसे सीधा नीचे उतार लेंगे, प्लस वन। ये एक स्टेप खत्म हो गया। अब सेकेंड स्टेप के लिए देखिए माइनस एक्स जिस तरह यहाँ पर ले रहे थे उसी तरह यहाँ पर minus x divided by x, इसे से कट करेंगे तो माइनस वन आ जाएगा। तो इसे फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए minus one divide by one है, तो इसे कट करने पर माइनस वन आएगा, तो यहाँ पर माइनस वन होगा, ये माइनस वन कहाँ जाएगा, सीधा यहाँ पर आएगा माइनस वन। अब फिर यहाँ पर माइनस वन को लेंगे हम, minus one x plus two, one into x is equal to क्या होगा हमारे पास, माइनस एक्स माइनस प्लस यहाँ पर क्या होगा, minus plus minus one into two is equal to two होगा, तो माइनस एक्स माइनस टू। अब ये क्या होगा, माइनस हो तो यहाँ प्लस होगा, ये माइनस है तो यहाँ पर प्लस होगा, माइनस प्लस माइनस होंगे तो दोनों कैंसिल आएंगे, तो plus one plus two is equal to plus three होगा। तो रिमाइंडर क्या होगा हमारे पास, यहाँ पर प्लस थ्री आएगा। अब इसका आंसर हम यहाँ पर किस तरह लिखते हैं, कंटेंट क्या दिया था हमारे पास, टू एक्स माइनस वन, यहाँ टू एक्स माइनस वन यहाँ पर हम इसे सॉल्व करें, टू एक्स माइनस वन यहाँ पर निकालिए। अब यहाँ पर रिमाइंडर क्या, रिमाइंडर निकाल के दिए हैं हम, यानी कि आर एक्स बोल रखना है इसे, रिमाइंडर इतना आया आपका आंसर थ्री आया। तो देखिए स्टूडेंट तीन मार्क्स के लिए इस तरह का क्वेश्चंस आपको हंड्रेड परसेंट एग्जाम के अंदर पूछा जाता है, बिल्कुल आसान है। जिस तरह मैंने तरीका बताया बिल्कुल इसी तरीके से आपको यहाँ पर हर एक क्वेश्चन यहाँ पर आपको सॉल्व करना होगा। तो चलिए स्टूडेंट अब यहाँ पर हम क्वेश्चन नंबर सिक्स को यहाँ पर हम सॉल्व करेंगे। अगर क्वेश्चन नंबर सिक्स को देखा जाए तो क्वेश्चन जून 2017, अप्रैल 2019, अप्रैल 2021, यानी कि तीन बार क्वेश्चन एग्जाम के अंदर पूछा गया है। तो डियर स्टूडेंट इस तरह का एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आपको एग्जाम के अंदर फिक्स रहेगा। सबसे पहले इस बात को आप माइंडसेट कर लीजिए कि इस तरह का एक क्वेश्चन आपके एग्जाम के अंदर हंड्रेड परसेंट पूछा जाएगा। यहाँ पर वैल्यू चेंज करके दिया जाता है। बहरहाल इस तरह का एक क्वेश्चन आपको एग्जाम के अंदर पूछा जाएगा। अब यहाँ पर देखिए सबसे पहले पॉलिनोमियल्स डालेंगे। यहाँ पर ये पॉलिनोमियल्स को क्वांटिटी से क्या करना है, डिवाइडेड करना है, यानी कि खरीजे किस्मत और बाकी आपको मालूम करना है, यानी कि रिमाइंडर आपको मालूम करना है। अब यहाँ पर देखिए सबसे पहले कसी रुकनी यानी कि पॉलिनोमियल्स यहाँ पर हम डालते हैं three x cube plus x square plus two x plus five. सबसे पहले पॉलिनोमियल्स यहाँ रख लेंगे हम three x cube plus x square plus two x plus five. और डिवाइड करने के लिए आपको यहाँ पर कॉन्टेक्ट क्या दिया गया है, x square plus x plus two. अब इसे यहाँ पर रख लेंगे x square plus X square plus two x, यहाँ पर क्वेश्चन में टू एक्स होना चाहिए। X square plus two x plus two, two x plus one होगा। अब देखिए स्टूडेंट, सबसे पहले ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, इस, इसे और इसको आपको क्या करना है, डिवाइडेड करना है। आइए रफली यहाँ पर मैं कर देता हूँ, ये आपको एग्जाम में लिखने की ज़रूरत नहीं है, समझने के लिए मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ। तो यहाँ पर x की वैल्यू थ्री है और x की वैल्यू यहाँ पर x का ये कितना है, यहाँ पर टू है, थ्री, तो x को हम तीन बार लिख देंगे, डिवाइड बाय x को यहाँ पर टू बार है तो यहाँ पर टू बार रख देंगे। ये x कैंसिल, ये x कैंसिल, ये x कैंसिल, बचा क्या हमारे पास थ्री एक्स। तो ये थ्री एक्स को हम यहाँ पर ला कर रख देंगे, three x into x square, इसे यहाँ पर रख देंगे आप, x square plus two x plus one. Three x into x square is equal to three x cube, यानी कि एक्स स्क्वायर है, ये एक्स और ये एक्स एक्स स्क्वायर के साथ मल्टीप्लिकेशन करेगा तो एक्स क्यूब होगा, थ्री का थ्री होगा, थ्री टू ज़ा सिक्स प्लस का प्लस थ्री टू ज़ा six x square plus three one ज़ा थ्री एक्स का एक्स होगा। ये यहाँ पर यहाँ क्या करेंगे, जिसकी पावर सेम है उसी के मुताबिक यहाँ पर हम रखते जाएंगे। अब यहाँ पर देखिए इसका थ्री है, इसका टू है, इसका वन है, उसी के मुताबिक आपको यहाँ पर रखना है। Three x cube plus six x square plus three x. अब यहाँ पर कुछ भी नहीं है तो यहाँ प्लस होगा, तो ये माइनस होगा, ये प्लस है तो ये माइनस होगा, ये प्लस है तो ये माइनस होगा, ये प्लस माइनस क्या हो जाएंगे, कैंसिल हो जाएंगे। ये प्लस माइनस माइनस होगा तो यहाँ पर एक्स की वैल्यू वन होगी, तो वन में से सिक्स निकालेंगे तो वन छोटा है, तो यहाँ पर आपका आंसर क्या आएगा, माइनस फाइव एक्स स्क्वायर होगा। अब प्लस माइनस माइनस होगा तो यहाँ पर प्लस टू में से थ्री निकालना है तो ये भी टू छोटा है तो यहाँ एक नहीं रख सकते हम, यहाँ पर यहाँ पर आप क्या रखेंगे, सिर्फ एक्स ही रखना है। अगर एक्स है तो यहाँ पर वन ही है आपका। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, ये x minus five x square होगा, एक्स का एक्स होगा, अब बचा क्या फाइव है, इसे हम लोग क्या करेंगे, डायरेक्ट नीचे उतार लेंगे, प्लस फाइव। अभी क्या करना है, जैसा थ्री एक्स ले, अब उसी तरह यहाँ पर five x square divide by इसको लेंगे, एक्स स्क्वायर, ये एक्स स्क्वायर कैंसिल, ये एक्स स्क्वायर कैंसिल, बचा कि हमारे पास माइनस फाइव, इसे माइनस फाइव को यहाँ पर रख लेंगे। अब यहाँ पर देखिए minus five x square plus two x plus one. अब इसे से हम यहाँ पर क्या करेंगे, मल्टीप्लिकेशन करेंगे, five into x square is equal to minus Five x square, minus plus minus होगा, फाइव टू ज़ा टेन एक्स का एक्स, माइनस प्लस माइनस, ये माइनस ये प्लस को मल्टीप्लिकेशन करें तो माइनस प्लस माइनस होगा, तो फाइव वन ज़ा फाइव। अब इसे यहाँ कर सीधा यहाँ पर ला कर रख देंगे, five x square minus ten x minus ten x minus five. अब यहाँ पर माइनस है तो ये प्लस होगा, ये माइनस है तो ये प्लस होगा, ये माइनस है तो ये प्लस होगा, ये माइनस प्लस माइनस हो जाएंगे तो कैंसिल हो जाएंगे, तो माइनस प्लस माइनस हो रहा है यहाँ पर, तो यहाँ पर वन में टेन निकाला तो वन छोटा है तो यहाँ पर क्या होगा, नाइन एक्स होगा। यहाँ पर क्या होगा, नाइन, अगर यहाँ प्लस होता तो माइनस नाइन एक्स होता, तो प्लस फाइव, ये प्लस फाइव, तो यहाँ पर क्या होगा, टेन होगा। यहाँ पर आपका रिमाइंडर कितना आ जाएगा, टेन आ जाएगा। ये आपका आंसर है। अब यहाँ पर इसे इस तरह हम लिख देंगे आंसर में, reminder R x, R x कितना आ रहा है आपका, नाइन एक्स प्लस टेन, और कॉन्टेंट कितना आ रहा है आपके पास, Q x is equal to three x minus five. ये आपका आंसर है। आई होप तमाम स्टूडेंट को मुकम्मल तौर पर समझ में आएगा। जो भी स्टूडेंट्स को अगर कुछ भी डाउट है तो कमेंट्स के ज़रिए पूछ सकते हैं। Thank you.